हेलो दोस्तों, welcome to efficient learning world. तो आज की इस वीडियो में हम Microsoft Word की कुछ इंपॉर्टेंट Shortcut Keys जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं Microsoft Word के अबाउट तमाम टॉपिक्स कवर कर चुका हूँ, like inserting shapes, inserting three D icons, models, shapes कैसे इंसर्ट कर सकते हैं, बैकग्राउंड कलर कैसे चेंज कर सकते हैं, वाटरमार्क कैसे अप्लाई कर सकते हैं, page border, page colour, watermark, font, colours, paragraph spacing, layouts, ये तमाम मैं पहले ही अपनी वीडियोस में डिस्कवर कर चुका हूँ, ठीक है। और उन्हीं की बेसिस पर आज मैं कुछ Microsoft Word की कुछ shortcut keys with implementation practical working आपको एक्सप्लेन करूँगा। सो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, ये Microsoft Word की अबाउट 65 Shortcut Keys हम इस वीडियो में एक्सप्लोर करेंगे। इससे जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसके अंदर हम फर्दर मोर जो Microsoft Word की पॉसिबल Shortcut Keys हैं उनको एक्सप्लोर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है एफ वन, ठीक है। ये कुछ फंक्शनल Shortcut Keys हैं, ठीक है। एफ वन है एक्सेस ऑनलाइन हेल्प और ऑफिस एग्जिस्टेंस के लिए। फॉर एग्जांपल अगर आप Microsoft Word को कोई फीडबैक देना चाहते हैं या इम्प्रूव के लिए कुछ लिखना चाहते हैं या उनसे Microsoft Word Office assistance के लिए कोई हेल्प चाहते हैं, तो आप क्या करते हैं, आप सिंपली हेल्प के ऊपर जाते हैं और यहाँ से फीडबैक के लिए या कॉन्टैक्ट इन्फो सपोर्ट के लिए यहाँ पर क्लिक करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप ये बाय डिफ़ॉल्ट आप, आप Shortcut की से करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, आप सिंपली एफ वन प्रेस करेंगे और आपके पास यही टैब ओपन हो जाएगा, ठीक है, यही विंडो। तो आप हेल्प और एक्सेस ऑफिस असिस्टेंस के लिए ऑनलाइन हेल्प के लिए कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है एफ टू एडिट और मूव टेक्स्ट और ग्राफिक्स के लिए, एफ थ्री है insert and auto text entry के लिए, एफ फोर है repeat the last action. Repeat the last action means for example मैं ये एक पिक्चर थी इंसर्ट की, ठीक है, अब ये गलती से मुझसे डिलीट हो गई, ठीक है, और मैं चाहता हूँ कि ये वापस से रिकवर्ड हो जाए, यानी कि जो मैंने लास्ट एक्शन परफॉर्म किया है वो रिपीट हो जाए। तो मैं क्या करूँगा, सिंपली अपने कीबोर्ड से एफ फोर प्रेस करूँगा और ये देखिए मेरी जो वो पिक्चर थी वो दोबारा से रिकवर्ड हो गई है, ठीक है। इसको लास्ट एक्शन जो मैंने परफॉर्म किया था मैंने वो रिपीट कर दिया, तो इसकी Shortcut ये एफ फोर है। अगर आप ये, इसका दूसरी Shortcut ये होती है कंट्रोल प्लस जी, ठीक है, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। और इसका थर्ड मेथड है, आप यहाँ से एरो से भी कर सकते हैं। इसके बाद है F five to choose go to command. For example अगर मैं किसी स्पेसिफिक पेज पे जाना चाहता हूँ, किसी स्पेसिफिक लाइन पर जाना चाहता हूँ, तो मैं अपने कीबोर्ड से सिंपली एफ फाइव प्रेस करूँगा और अब ये देखिए मेरे पास वो विंडो ओपन हो जाएगी, ठीक है। यहाँ से अगर वो देख के रहे हैं कि go to what pages section और लाइन बुक मार्क्स वगैरह, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं किसी स्पेसिफिक पेज पे जाना चाहता हूँ, अभी मेरे पास फाइव स्पेसिफिक पेजेस हैं, अगर मैं फोर पेज पे जाना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, सिंपली फोर लिखूंगा, यहाँ पर एंटर और यहाँ पर गो टू करूँगा और ये देखिए मुझे फोर पेज के ऊपर ले आया, ठीक है। अगर मैं किसी स्पेसिफिक लाइन पर जाना चाहता हूँ तो वो मुझे यहाँ पर एंटर करनी होगी, ठीक है। तो इस तरह से मैं इस किसी स्पेसिफिक लाइन, किसी स्पेसिफिक पेज के ऊपर जाकर कर सकता हूँ, ठीक है। इसकी जो Shortcut की है वो है एफ फाइव। इसके बाद है एफ सिक्स नेक्स्ट पेन के लिए, एफ सेवन है स्पेल चेक एंड ग्रामर के लिए। स्पेल चेक एंड ग्रामर है फॉर एग्जांपल अगर आपको दूसरा जो मेथड मेथड बताया था वो है मेल, आप चाहते हैं रिव्यू में और सिंपली क्या करते हैं स्पेल एंड ग्रामर चेक के ऊपर क्लिक करते हैं।
इसका जो दूसरा मेथड है, अगर आप Shortcut की से करना चाहते हैं तो वो क्या है, सिंपली आपने एफ सेवन प्रेस करना है और आपका आ जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये मैंने स्पेल के ग्राम जो अगर यहाँ पर स्पेल चेक एंड ग्रामर लिखा हुआ है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं सिंपली यहाँ पर यहाँ पर स्पेलिंग एंड ग्रामर के ऊपर क्लिक करूँगा। अब ये देखिए रेड वेवी लाइन आ रही है, तो इसका मतलब है कि इसके स्पेलिंग मैंने गलत लिखे हुए हैं। इसके पॉसिबल सजेशंस मुझे आ जाएंगे कि वो क्या होने चाहिए, ठीक है। उनके मीनिंग भी साथ में आ जाएगा, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि प्रोनाउंसिएशन सुनना तो आप यहाँ पर सिंपली माइक के ऊपर क्लिक करेंगे और आपको वो प्रोनाउंसिएशन भी सुनाई दे देगी, ठीक है। अगर आप इग्नोर वंस करेंगे तो ये इग्नोर करके कोई और आपको दे देगा, ठीक है। इसके बाद है एफ एट एक्सटेंड मोड के लिए, F nine update the selected fields के लिए, एफ टेन है एक्टिव मेन्यू बार के लिए, एफ इलेवन न्यू चार्ट और गो टू नेक्स्ट फील्ड के लिए। जिस तरह हमने चार्ट वगैरह इंसर्ट किए थे, इंसर्ट टैब का जब हमने एक्सप्लोर किया था, टेबल्स वगैरह इंसर्ट करना, चार्ट स्मार्ट आर्ट वगैरह इंसर्ट करना, तो ये उसके लिए बेसिकली यूज़ होता है। इसके बाद एफ ट्वेल्व है सेव एज कमांड के लिए। सेव एज के लिए आप ये भी यूज़ कर सकते हैं कि सिंपली फाइल के ऊपर जाएँ और सेव एज के ऊपर आप क्लिक करते हैं तो आपसे पूछेगा कहाँ पर ये सेव करना है, ठीक है। अगर आप यहाँ से नहीं करना चाहते तो आप Shortcut की एफ ट्वेल्व से भी कर सकते हैं। इसके अलावा है control plus A select all contents of the page. For example मेरे इस वक्त डॉक्यूमेंट के ऊपर जितना भी टेक्स्ट है मैं वो एकदम सिलेक्ट करना चाहता हूँ, तो मैं सिंपली कंट्रोल प्लस ए करूँगा और अब ये देखिए मेरे डॉक्यूमेंट के ऊपर जितना भी तमाम कंटेंट है वो तमाम का तमाम सिलेक्ट हो चुका है। अब मैं इसको डिलीट कर सकता हूँ, कॉपी कर सकता हूँ, कट कर सकता हूँ, ठीक है। अब इसके बाद है control plus B bold the selected text. For example मुझे टेक्स्ट को सिलेक्ट करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि थोड़ा थिक आए, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा कंट्रोल प्लस बी प्रेस करूँगा। अब ये देखिए बोल्ड आ गया, बोल्ड हो गया, थोड़ा थिक हो गया। अगर तो मैं दोबारा से कंट्रोल प्लस बी करूँगा तो अपने ये ओरिजिनल टेक्स्ट की फॉर्म में आ जाएगा। इसका एक मेथड ये है और दूसरा मेथड ये है कि आप होम पर जाके यहाँ से भी बी जो है आपको थोड़ा बोल्ड थिक दिख रहा है तो आप सिंपली इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपके टेक्स्ट को बोल्ड कर देगा। इसके बाद कॉपी द टेक्स्ट के लिए control plus C. For example मैंने ये टेक्स्ट को सिलेक्ट किया, कंट्रोल सी किया तो क्या करेगा ये कॉपी हो जाएगा। अब मैं इसको कहीं पे भी पेस्ट कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं इसको यहाँ पे पेस्ट करना चाहता हूँ। अब मैं कंट्रोल प्लस वी करूँगा तो ये टेक्स्ट मैं जितनी दफ़ा भी चाहूँ मैं यहाँ पर पेस्ट कर सकता हूँ, ठीक है। इस वजह से हम कॉपी को यूज़ करते हैं। पेस्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस वी की कमांड है। इसके बाद है कंट्रोल प्लस डी है fill down open font preferences, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं टेक्स्ट का फ़ॉन्ट वगैरह कोई चेंज करना चाहता हूँ तो इसके लिए आपको सिलेक्ट करना टेक्स्ट को लाजमी है। फॉर एग्जांपल मैंने ये टेक्स्ट सिलेक्ट किया, अब मैंने कंट्रोल प्लस डी किया तो फ़ॉन्ट का मेरे पास एक विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ, डिफरेंट चेंजेस कर सकता हूँ, टेक्स्ट का साइज़ चेंज कर सकता हूँ, बोल्ड अटैलिक कर सकता हूँ। इसके अलावा मैं स्ट्राइक थ्रू करूँगा तो टेक्स्ट के ऊपर एक लाइन आ जाएगी, डबल स्ट्राइक थ्रू करूँगा उसका मतलब है दो लाइन्स आ जाएंगी, ठीक है। अगर मैं ओके के ऊपर अप्लाई करूँगा तो ये मेरे उस टेक्स्ट के ऊपर चेंजेस अप्लाई कर देगा। लेकिन उससे पहले अगर मैंने टेक्स्ट को सिलेक्ट नहीं किया होगा, नहीं, कहीं नहीं किया होगा तो ये वर्क नहीं करेगा। फॉर एग्जांपल अभी मैंने ये टेक्स्ट है, इसके ऊपर मैं अप्लाई करना चाहता हूँ, कंट्रोल प्लस डी करता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ डबल स्ट्राइक थ्रू के ऊपर चेक और फोर्टीन। अब मैं इसके ऊपर ओके करता हूँ तो ये वर्क नहीं किया। क्यों? क्योंकि ये मैंने टेक्स्ट पहले सिलेक्ट नहीं किया था। तो आपने पहले इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, उसके बाद ही चेंजेस अप्लाई होंगी। उसके बाद है control plus E align the line और select text to the content of the screen. For example अगर मैं कंट्रोल प्लस ई करता हूँ तो ये क्या करेगा, ये टेक्स्ट को अलाइन कर देगा according to the content of the screen. इसी तरह कंट्रोल प्लस एफ है, फॉर एग्जांपल मैं किसी स्पेसिफिक वर्ड को टेक्स्ट को फाइंड करना चाहता हूँ अपने डॉक्यूमेंट में तो सिंपली कंट्रोल प्लस एफ करूँगा और यहाँ पे नेविगेशन टैब ओपन हो जाएगा। इसके अंदर मैं फॉर एग्जांपल लिखता हूँ फाइंड, तो अब मेरे डॉक्यूमेंट के अंदर जहाँ जहाँ पर मैंने फाइंड लिखा होगा ये उसको हाईलाइट कर देगा। इसको सिर्फ मेरे जितना भी डॉक्यूमेंट था उसमें अंदर एक ही पॉसिबल रिजल्ट मिला है जो कि यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है कंट्रोल प्लस एफ, जो कि फाइंड द टेक्स्ट के लिए यूज़ होता है। इसके बाद कंट्रोल प्लस जी है गो टू के लिए, कंट्रोल प्लस जी आप करेंगे तो आप स्पेसिफिक पेज पे जा सकते हैं, स्पेसिफिक लाइन, स्पेसिफिक सेक्शन के लिए। इसके अलावा कंट्रोल प्लस एच है replace the text with new text. मैं simply control plus H press करूँगा और अब मैं चाहता हूँ कि मेरा जहाँ जहाँ पर मैंने फाइंड लिखा हुआ है वो एक स्पेसिफिक वर्ड के साथ, फॉर एग्जांपल वो नल हो सकता है, उसके साथ रिप्लेस हो जाए, तो मैं वहाँ पर वो लिखूँगा। अगर मैं एक एक करके कोई स्पेसिफिक चेंज करना चाहता हूँ तो फाइंड नेक्स्ट है उसके लिए। अगर मैं डॉक्यूमेंट में कंप्लीट जहाँ जहाँ पर भी फाइंड लिखा हुआ है उसको नल के साथ रिप्लेस करना चाहता हूँ तो मैं सिंपली रिप्लेस ऑल के ऊपर क्लिक करूँगा और अब इसको एक ही रिप्लेसमेंट मिली और अब यहाँ पर लिखा हुआ था फाइंड द टेक्स्ट, तो अब यहाँ पर लिखा होगा नल द टेक्स्ट, ठीक है, ये देखिए नल द टेक्स्ट। इसके बाद है कंट्रोल प्लस आई है italic the text. For example मैं इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करता हूँ और कंट्रोल आई करता हूँ तो ये थोड़ा टिल्टेड फॉर्म में आ जाएगा, टेढ़ा हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद है आप यहाँ से भी कर सकते हैं और इसके अलावा अगर दोबारा यहाँ पे करेंगे तो फिर से ये अपनी ओरिजिनल शेप में आ जाएगा। इसके बाद कंट्रोल कंट्रोल प्लस जे है align the selected text to justify, ठीक है। Control plus R, control plus J, control plus I, E, ठीक है, एल, ये तमाम जस्टिफाई अलाइनमेंट के लिए होते हैं, ठीक है, टेक्स्ट को अलाइन करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। इसके अलावा कंट्रोल प्लस के इंसर्ट हाइपरलिंक्स के लिए, हाइपरलिंक्स जनरेट इंसर्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस के यूज़ किया जाता है। इसके अलावा कंट्रोल प्लस ओ है ओपन न्यू वर्ड डॉक्यूमेंट, ठीक है, ओपन डॉक्यूमेंट। फॉर एग्जांपल अब मैं या ये एक अपना एक Microsoft M S Word shortcut keys का वर्ड डॉक्यूमेंट ओपन किया है, मैं चाहता हूँ कोई ओल्ड एग्जिस्टिंग वर्ड का डॉक्यूमेंट ओपन करूँ तो सिंपली कंट्रोल प्लस ओ करूँगा और यहाँ पे मेरे पास ओल्ड एग्जिस्टिंग कुछ Microsoft Word के डॉक्यूमेंट्स हैं, मैं यहाँ से इनको ओपन कर सकता हूँ। अगर मेरा रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट यहाँ पर मौजूद नहीं है तो मैं दिस पी सी पे जाकर यहाँ से सर्च भी कर सकता हूँ और अगर मुझे नहीं मिलता तो मैं यहाँ से ब्राउज़ भी कर सकता हूँ, ठीक है। इसके अलावा मैं अपनी ड्राइव से भी उसको ले सकता हूँ। इसके बाद है कंट्रोल प्लस पी है प्रिंट के लिए, print the command. For example मैं अपने इस जो टैग अपना ये जो डॉक्यूमेंट है इसको प्रिंट करना चाहता हूँ तो मैं सिंपली कंट्रोल प्लस पी करूँगा और अब ये, ये मेरे पास प्रिंट विंडो की ओपन आ जाएगी, ठीक है। यहाँ से मैं इसको प्रिंट कर सकता हूँ और माइक्रोसॉफ्ट अगर इस डॉक्यूमेंट को पीडीएफ में कन्वर्ट करना चाहता हूँ मैं वो भी कर सकता हूँ, फैक्स के करना चाहता हूँ वो भी कर सकता हूँ, प्रिंटर पे प्रिंट करना चाहता हूँ, पेजेस के ऊपर letter size paper, A four paper, तो वो भी मैं प्रिंट कर सकता हूँ। इसके अलावा है control plus R fill the right और कंट्रोल प्लस एस है सेव। सेव के लिए आप ये भी कर सकते हैं कि आप सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें आइकन के ऊपर या फाइल के ऊपर जाके यहाँ से भी सेव कर सकते हैं। इसके अलावा जो shortcut किया है वो कंट्रोल प्लस एस है। इसके बाद कंट्रोल प्लस यू है underline the text. For example मैं इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करता हूँ और कंट्रोल प्लस यू करता हूँ तो ये अंडरलाइन हो जाएगा, इसके टेक्स्ट के नीचे एक लाइन आ जाएगी, ठीक है। मोस्टली एप्लीकेशन लेटर्स वगैरह में ये यूज़ होता है। इसके अलावा है control plus V. For example मैंने कोई टेक्स्ट सेलेक्ट किया और उसको कॉपी किया, अब मैं उसको कहीं पेस्ट करना चाहता हूँ तो मैं कंट्रोल प्लस वी करूँगा, ठीक है। मैं इसको फॉर एग्जांपल नीचे आता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर इसको पेस्ट करूँगा।
अब मैंने कंट्रोल प्लस वी किया तो ये देखिए जो मैंने टेक्स्ट सेलेक्ट किया था वो यहाँ पर पेस्ट हो गया कंट्रोल प्लस वी की कमांड से, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं control plus W close the document के लिए। क्लोज द डॉक्यूमेंट के लिए आप सिंपली क्लोज पे भी क्लिक कर सकते हैं और अगर कंट्रोल प्लस डब्ल्यू करेंगे तो इससे भी जो क्लोज द डॉक्यूमेंट हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा कंट्रोल प्लस एक्स है, अगर मैं चाहता हूँ फॉर एग्जांपल ये स्पेसिफिक टेक्स्ट है, इसको मैंने सेलेक्ट किया, अब यहाँ से इसको कट करना करूँगा तो यहाँ से ये गायब हो जाएगा। फॉर एग्जांपल ये मैंने टेक्स्ट को सिलेक्ट किया, कंट्रोल एक्स किया, अब यहाँ से ये गायब हो जाएगा। अब मैं कहीं और इसको पेस्ट करना चाहूँ तो मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल कंट्रोल वी करूँगा पेस्ट की कमांड तो क्लोज यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, इसके बाद है कंट्रोल प्लस जी और कंट्रोल प्लस वाई, ये हम पहले ही देख चुके हैं। Repeat the last section F four भी इसकी shortcut की है और एक इसका एक और मेथड है, आप यहाँ से एरो को भी यूज़ करते हुए कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस जो डब्ल्यू था वो क्लोज द डॉक्यूमेंट था, ठीक है। इसके बाद है control plus N new document, for example control plus N करूँगा तो एक न्यू डॉक्यूमेंट मेरा वर्ड ओपन हो जाएगा। ये मेरा ओल्ड एग्जिस्टिंग था और ये जो मेरा न्यू वर्ड डॉक्यूमेंट है ये वो वाला है। इसके बाद है control plus shift plus L quickly creates a bullet point. For example ये मेरा टेक्स्ट है, अब मैं चाहता हूँ इसके साथ कोई बुलेट आ जाए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, control plus shift plus L करूँगा तो ये एक बुलेट आ जाएगा। बुलेट का डिज़ाइन आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, चेक साइन है, एरो साइन है, सर्कल साइन है, ठीक है। आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। अगर मैं ये करूँगा तो ये अब ये देखिए ये वाला डिज़ाइन आ गया। आप यहाँ पर रोमन वगैरह लेटर्स वगैरह भी कर सकते हैं, ठीक है। ये फॉर एग्जाम्पल आई रोमन में कर सकता हूँ तो इस तरह आ जाएगा, साइड पे एक बुलेट आ जाएगी, ठीक है। Creates a bullet point according to text. उसके बाद है control plus shift plus F है change the font. For example मैं जो टेक्स्ट है उसके ऊपर कोई फ़ॉन्ट चेंज करना चाहता हूँ तो मैं सिंपली इसको पहले सिलेक्ट करूँगा, सिलेक्ट किए बगैर ये वर्क नहीं करेगा। Control plus shift plus F करूँगा तो यहाँ पे मेरा फ़ॉन्ट का विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ से मैं कोई भी डिज़ाइन वगैरह भी देख सकता हूँ, ठीक है। बोल्ड अटैलिक भी अप्लाई कर सकता हूँ, टेक्स्ट का साइज़ चेंज कर सकता हूँ और यहाँ पर डबल स्ट्राइक थ्रू करूँगा तो उसके ऊपर दो लाइनें आएगी, स्ट्राइक थ्रू करूँगा तो उसके ऊपर सिर्फ एक लाइन आएगी। ओके करूँगा तो उसके ऊपर ये चेंजेस अप्लाई हो जाएंगी। इसके बाद अगर मैंने कोई टेक्स्ट का साइज़ इंक्रीज़ डिक्रीज़ करना है तो वो एक तो ऑप्शन होती है कि आप उस टेक्स्ट को फॉर एग्जांपल सिलेक्ट करते हैं और उसके बाद यहाँ से चेंज करते हैं, ठीक है। अब मैं जैसे जैसे बढ़-, बढ़ाता जाऊँगा टेक्स्ट का साइज़ इंक्रीज़ होता जाएगा, ठीक है। तो अगर आप यहाँ से नहीं करना चाहते, shortcut की से करना चाहते हैं तो इसकी shortcut की है control plus shift plus greater than का सिंबल। उसके अलावा कंट्रोल प्लस वन टू और फाइव है लाइन स्पेसिंग के लिए। फॉर एग्जांपल जो दो लाइन्स होती हैं उनके दरमियान जो फासला होता है वो स्पेस लाइन होता है। अब मैं इसको बढ़ाना चाहता हूँ या कम करना चाहता हूँ, एक तो ऑप्शन ये है कि आप सिंपली पैराग्राफ के अंदर यहाँ पर ऑप्शन को क्लिक करें और जैसे जैसे मैं ये 2.5, 3.0 ये बढ़ाता जाऊँगा लाइन स्पेसिंग तो ये फासला दो लाइंस के दरमियान इंक्रीज़ होता जाएगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ से नहीं करना चाहता तो कंट्रोल प्लस वन टू और फाइव से भी मैं चेंज कर सकता हूँ line spacing, single line spacing, double line spacing, 1.5 line spacing. इसके अलावा कंट्रोल प्लस ऑल्ट प्लस वन है जो चेंज टेक्स्ट टू हेडिंग वन है। फॉर एग्जांपल आपने एच टी एम एल में पढ़ा होगा कि different about six types of headings होती हैं, हेडिंग वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। तो सेम इसी तरह कभी भी अगर मैं डिज़ाइन में दिखाऊं तो डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स के अंदर सबसे पहले टाइटल आता है, फिर हेडिंग्स आती है और उसके बाद टेक्स्ट आता है। तो हेडिंग्स डिफरेंट साइजेस की हो सकती है। तो मैं अगर हेडिंग्स के लिए क्या करूँगा, control plus alt plus one press करूँगा तो ये क्या करेगा, हेडिंग मेरी उसके अकॉर्डिंग आ जाएगी। अगर यहाँ पर हेडिंग टू करना चाहता हूँ तो यहाँ से भी मैं कर सकता हूँ, ठीक है। हेडिंग फोर करूँगा, हेडिंग फाइव, हेडिंग सिक्स। और अगर मैं एक control plus alt plus one two three से करना चाहता हूँ तो shortcut की से भी मैं वो चेंज कर सकता हूँ। इसके अलावा है alt control plus F two है ओपन न्यू डॉक्यूमेंट। इसके बाद है कंट्रोल प्लस एफ एंड का बटन जो है move cursor to the end of the document, ठीक है। ये क्या करेगा, हमारे पास कीबोर्ड के अंदर कुछ shortcut कीज़, कुछ बटन्स होते हैं like alt control end home right arrow short arrow right arrow down arrow left arrow और इसी तरह जो राइट एरो, तो उनको कंट्रोल के कम्बिनेशंस के साथ यूज़ करके डिफरेंट एक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं। लाइक अगर कंट्रोल प्लस एंड करता हूँ तो move cursor to the end of the document ले जाएगा। अगर मैं कंट्रोल अगर मैं कंट्रोल प्लस होम करूँगा तो ये स्टार्ट ऑफ द लाइन आ जाएगा। फॉर एग्जांपल अभी मेरा कर्सर यहाँ पर है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल प्लस होम करता हूँ तो ये देखिए लाइन के बिल्कुल स्टार्ट में आ जाएगा, एक जहाँ पर यानी बिगिनिंग ऑफ द लाइन आ जाएगा या बिगिनिंग ऑफ द डॉक्यूमेंट आ जाएगा, ठीक है। आप एक तो यहाँ से करते हैं कर्सर से, इसके होम के कम्बिनेशन के साथ भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कंट्रोल प्लस एफ टेन है ओपन कमांड के लिए, कंट्रोल प्लस डाउन एरो के अगर आप प्रेस करेंगे तो क्या होगा, move to the end of the paragraph आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपने control plus down arrow press करेंगे तो ये एंड ऑफ द लाइन आ जाएगा या एंड ऑफ द पैराग्राफ। इसके अलावा है कंट्रोल प्लस अप एरो, ये स्टार्ट ऑफ द लाइन आ जाएगा। फॉर एग्जांपल अभी मेरा टेक्स्ट यहाँ पर है, मैं simply control plus up arrow करूँगा तो ये क्या होगा, लाइन के दरमियान यानी पैराग्राफ है ये एक तरह का, तो इसके स्टार्ट में आ जाएगा। इसके अलावा move cursor one two word to left के लिए हम कंट्रोल प्लस राइट का जो बटन है वो यूज़ करेंगे। फॉर एग्जांपल मेरा कर्सर यहाँ पे है, अब मैं control plus right arrow press करूँगा तो ये एक वर्ड आगे फॉरवर्ड मूव कर देगा। अगर मैं बैक पर आना चाहता हूँ तो कंट्रोल प्लस राइट एरो करूँगा। इसके बाद है control plus F one go to next field के लिए, F three create and auto text entry quit word के लिए, एफ फोर है ओल्ट प्लस एफ फाइव है restore the program window size, यानी प्रोग्राम विंडो साइज़ जो होता है आपका वो रिस्टोर हो जाएगा, डिफ़ॉल्ट वाला जो आ जाएगा। इसके अलावा है रन मैक्रो के लिए एफ एट ओल्ट के साथ, ओल्ट एफ नाइन है switch between old fields codes and their result के लिए, ओल्ट प्लस टेन है मैक्सिमाइज प्रोग्राम विंडो के लिए, control plus shift plus F ten है प्रिंट कमांड जो हमने देखी थी। For example control plus P करता हूँ तो क्या होता है, मेरे पास प्रिंट का जो ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। अगर आप यहाँ से नहीं करना चाहते, आप जो control plus shift plus F twelve press करेंगे तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट यहीं पर ले आएगा, आप यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। इसके अलावा control plus shift plus F ten ruler के लिए है, ठीक है। रूलर फॉर एग्जांपल ये मेरा इस वक्त डॉक्यूमेंट ओपन है, आपको साइड पर एक स्केल दिख रहा होगा, टॉप पर भी और लेफ्ट पर भी, तो ये रूलर है बेसिकली। यहाँ से मैं टेक्स्ट को इंडेंट कर सकता हूँ, ठीक है। अगर फॉर एग्जांपल मैं इसको आगे करूँगा तो ये टेक्स्ट मेरा आगे चले जाएगा, पीछे करूँगा तो पीछे आ जाएगा। ये मेरा फासला बताता है कि ये मेरा कॉर्नर से लेकर यहाँ तक कितना फासला है, यानी इस वक्त यहाँ पर एट आ रहा है, ठीक है, स्टार्ट जीरो से हो रहा है इस वक्त। इसके अलावा कंट्रोल प्लस एफ टू है प्रिंट प्रीव्यू, यानी हमने पहले भी इसका देख लिया प्रिंट करने से पहले ये कैसे प्रिंट होगा, यानी कॉर्नर्स ठीक आ रहे हैं, इंडेंटेशन, मार्जिन, अलाइनमेंट्स ठीक आ रही है या नहीं आ रही, वो भी हम प्रिंट प्रीव्यू में देख सकते हैं। कंट्रोल प्लस एफ फोर है क्लोज द विंडो के लिए, ठीक है। कंट्रोल प्लस एफ फाइव है restore the document window size, control plus F six है go to the next window.
और कंट्रोल स्पेस है remove text formatting. Text formatting for example ये मेरा टेक्स्ट था, ठीक है, मैंने इसके ऊपर कोई फॉर्मेटिंग अप्लाई की। फॉर्मेटिंग क्या होता है, फॉर एग्जांपल मैं इस टेक्स्ट का कलर चेंज कर दूं या इसको बोल्ड कर दूं, अटैलिक कर दूं, अंडरलाइन कर दूं या इसके ऊपर स्ट्राइक थ्रू कर दूं या इसका साइज़ चेंज कर दूं, इन सबको फॉर्मेटिंग कहते हैं। यानी आपने उ-, उस ओरिजिनल टेक्स्ट का ऊपर कुछ चेंजेस अप्लाई कर दी। अगर मैं चाहता हूँ कि ये रिमूव हो जाए तो मुझे क्या करना है, मुझे सिंपली उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, कंट्रोल पर स्पेस प्रेस करना है और ये अपनी ओरिजिनल शेप में आ जाएगा, यानी ओरिजिनल टेक्स्ट की फॉर्म में आ जाएगा। इसका जो बाय डिफ़ॉल्ट जो स-, होगा फ़ॉन्ट साइज़ वो 11 होगा, ना इसके ऊपर कुछ बोल्ड अटैलिक कलर कुछ भी अप्लाई नहीं होगा। जब हम Microsoft Word by default open करते हैं तो उस टेक्स्ट का साइज़ हमेशा 11 होता है और उसके ऊपर कोई भी फॉर्मेटिंग नहीं हुई होती। तो हम अगर कंट्रोल पर स्पेस से करेंगे तो ये उसी शेप में ले आएगा अपने टेक्स्ट को अपनी ओरिजिनल शेप में। सो, आज हमने about 65 shortcut keys of MS Word देखी है। In this video we covered about 65 shortcut keys of MS Word. In the next video we will see some more shortcut keys of MS Word. So thanks for watching this video. अगर आपको इस वीडियो में किसी भी बात की समझ नहीं लगी हो तो प्लीज़ मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। Thanks for watching this video.